केटने लोग कल नहीं आयते हैं ओनलाइन आयते थे तो तो गया अचा कल जीतना पढ़ा तो इसमें कोई पॉइंट में कोई प्रावलोम आपने दोर इंटिलिजिन्ट है कोई प्राब्लम नहीं आया तापका अगला टॉपिक है सुपरविजन क्या बोले सुपरविजन होता क्या है सुपरविजन आपका टॉपिक है जिसके बता रहे हैं सुपरविजन होता क्या है क्या हुआ हुआ है क्या हुआ है थीख विए और स्मय जिए अग्टिस्टीटीज शुटिए। वे सब्सक्राइब कम देने कि अग्टुटू को पॉड़ें इस यह जो पॉड़ें इन इस फॉड़ें से लिए और रहें निया तका वा देन तो आगें से भॉचाइब दूपरिकें है। तो आपको टॉपिक है जो सुपर्वीजिन वह आपके स्क्रीन पर दिख रहा है इस पर लिखा हुए सुपर्वीजिन का मिनिंग होता है इंप्लाई को वर्क देने और यह देखने से है कि वह और के कोर्डिंग वर्क कर रहे हैं एवन उन पर कंट्रोल करने से हैं इसमें जो लिखा अभी वही हम परहे हैं आगे बता रहे हैं आप इतना उच्छुक है बताईए तो सुपर्वीजिन का मतलब यह होता है कि कोई इनसान होता है आगर को बोस है ठीक है उसके अंडरे में जो शुचर होता है यह मीडिल science यह ज्यार लोर लावल होता है तो शोकी नेकुछ अडर दिया होता हुं अपने का मतलब यह होता है जो लोक काम कर रहा है कि ऑपने काम को systematic of aim में कर रहे हैं कि नहीं जो प्रकिरिया कर रहे है Corps आश्व नहीं कि जिए सा लेडर को अपरक देजा स्थो दो श्ट देशाथ के खैनी लगाता राता है तो वही देखना हुता है टाइम पास्थ General भर कंटीनूकर है कि नहीं छिस्टम भताया स्के पोर्ड निग कंखर है जो प्रोसेस तो उसके॥्ष कर रहा है कि नहीं कर रहा है इसका मतलब यह हुआ कि आप local example में देखेंगे जमेट वाला जब जमेट मैट के जमेट आया था तो पहलो इंफरा loser इस्ट्रक्शर त्यार किया इंफराіз्ट्रक्शर के थुरौबे अपना सारा प्रोसेस त्यार किया होगा उसके अपने लेवर को हायर किया उसके बीच मैनेजर डाला होगा टॉप लेवल पर खुद होता है जो फिजिकली वर्क कर रहा होता है तो जो स्टाप को बताया कि अगर कोई और करता है तो उसको अक्सेप्ट करना है एक्सेप्ट करने के बाद होटल पर जाना है वहां से order receive करना है फिर उस order को home deliver करना है तो इस सारा process है तो वही जो manager बैठा होता है इस process को देखता है कि process wise कर रहा है कि नहीं कर रहा है अब ऐसा थोड़ी न कोई order नहीं किया और वो hotel से समान लिया और उसके घर पर जागा home deliver कर दिया ऐसा तो होगा नहीं तो यही process होता है ज पूरी तरह से कर रहा है कि नहीं कर रहा है time pass तो नहीं कर रहा है उसके उपर जो boss उसको order को follow कर रहा है कि नहीं कर रहा और control में है कि नहीं है यही देखना पड़ता है how is superơn टा मतलब यही होता है कि को problem को जिक्कत online में पुछना छोड़तेगा तो और तकलीफ लगेगा अबिपूच्यों को आम इस जवाब नहीं देगी नहीं लोग या गोहरोब या तन्नु जवाब नहीं देगी तो कुछ नहीं शोड़ दीजे खाली समझे के ओफ्लाइन क्लास चल रहा है और रिकॉर्डिंग कर रहा है इग्नोर कर दीजे ठीक है सर चीक बढ़ाई तो उसके बाद आता है क्यारेक है या लोड लेवल के मैनेजमेंट से रिलेटेड होता है इसका मतलब यह होता है कि सुपर विजन जो होता है वो लोड लेवल पे भी होता है मिडी लेवल पे भी होता है और अपर लेवल पे भी होता है लेकिन इसमें बता रहा है कि लोड लेवल से रिलेटेड होता है यह कि ज़्यारा कि जुड़ा यूज वहीन पर होता क्योंकि lower level पे जो भी होते हैं उनको unikat करना होता है यह करते तो प्रोसेस होता है जो इन पर अधों परोडन हम पर तो उस प्रोसेस क्को लेधिन की नहीं करें वही देखना होता है means लिए lower level पे इसका ज़ादा यूज होता है जो बताय जा रहा है इसमें अब जैसे अभी हम जमेटो का बता रहा थे आपको तो जमेटो में जो manager होता है अब और boss जो है तो boss तो देखने आएगा नहीं lower level वाले को इसलिए तो manager रखा कि manager देखे तो manager low level पे ही इसको यूज कर रहा है supervision को supervise कर रहा है पूरे को सबको देख रहा है कि वो proper way में work कर रहा है कि नहीं कर रहा है systematically कर रहा है कि नहीं कर रहा है तो lower level में यहीं बता रहा है किसी को समझे में कोई problem इस point में इसके बाद बताता है employee से इसका direct relation होता है employee से इसका direct relation होता है वो कैसे होता है वो होता है इस तरह है कि जैसे अभी हम बता रहे थे middle level जो होता है lower level पे बात कर रहा होता है बता रहा होता है कि काम हो रहा है कि नहीं हो रहा है systematic way में कर रहा है कि नहीं कर रहा है तो Employees जो होते हैं उसका Direct Relations इसलिए होता है कि एक दूसरे को Understanding करना बहुत Important है अगर Understanding नहीं करेगा तो फिर काम नहीं होगा और Employees से Direct Relations इसलिए बता जाता है कि एक दूसरे को Understanding कर रहना है तभी जाकर आगे काम हो पार, अगर नहीं करेंगे तो काम वहीं पर ख़तम कर रहा होता है थिसको बोलते हैं přिरिज कह सकते हैं दोनों और बिच में इसमा बताає है मैनेडर और पर रहे हैं ऊसे हुते हैं सब्सक्राइब SAR कर रहा हुते है इसमें कोई problem इसके बाद बताता है employee-orient होते हैं employee-orient होते हैं कि जो job कर रहे होते हैं या जो भी staff होते हैं वो काम करते हैं, ठीक है, लेकिन as a machine थोड़ी ने use कर सकते हैं पाइंट इसली कहा जाते है कि वह भी in-sahin प्रोसेस पर काम करें जो प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है तो इसलिए भताया थैंट अब उसको बम कितरह तो काम निहीं करा सकते हैं। कुछ बता नहीं पाता है और उसको लोग खेट में जोतते हैं तो उसको जितना म Healthy और जो उनको खेट में काम करवाते हैं लेकिन employee level होता है एक boundary होता है वहीं तो यूज कर सकते लो तो कि बताता है employee औरियंट होता है उसका बोलता है इसमें planning even controlling दोनों relation दोनों responsibilities include होता है इसमें बता रहा है कि supervision जो होता है ना planning और controlling के दोनों का responsibility include होता है इसमें अब planning से related कैसे है अब किसी को काम करने के लिए पहले plan करना बहुत ज़रूरी है जब plan होता है तो इसमें सारा system होता है इस तरह करना अब पूरा infrastructure होता है उस planning में infrastructure structure त्यार करने का controller होता है जो control करता है तो supervision में इसका बहुत हैम रूल बताए गया है planning और controlling के बीच जो responsibilities included होता है इस पॉइंट को समय देना किसी प्रावलम है इसे बोलता है planning और controlling जो होता है ना दोनों का responsibility include होता है वो इसलिए होता है कि आप अगर एक company को लेते हैं या कोई भी फार्म लेते हैं तो उसको तयार करने पहले planning होता है जो planning के तुरू इंफ्राइस्टेक्चर त्यार किया दा में पूरा सिस्टεται नल्प इस उक्था नहीं को देख रहा है तो पहले planning होगा और controlling ऊगर supervisen नहीं नहीं हो तो work proper यचçar सकता है तो इसलिए बताया गया कि supervision जो होता है बहुत इंपर्टेंट होता है प्लैनिंग इन कंट्रोलिंग के responsibilities के included समझ में आया उसके बाद बोलता है healthy human related पर force देता है इसका मतलिब यह बताया जा रहा है कि जब आप किसी काम को करते हैं अगर आप जो काम कर रहे हैं उसमें जितने लोग होते हैं प्रोपर वे में होते हैं healthy होते हैं fit होते हैं तो पूरा काम सही से करते हैं तो इसी तरह बता रहा है अगर किसी काम को करना हो तो जब direction देते हैं, आपका जो supervisor higher है, वो properly mentally ठीक है की नहीं है, physically ठीक है की नहीं है, psychologically ठीक है की नहीं है, यह बता रहा है, इसमें, अगर वो psychology ठीक नहीं है, mentally और physically ठीक है, तो properly नहीं कर पाएगा, जो supervisor जो supervision level पे होता है, अगर physically ठीक है, mentally नहीं है ठीक, तब भी वो नहीं कर पाएगा, mentally और physically दोनों है, उसके बाद psychologically नहीं है, तो problem होगा, तो यही बता जा रहा है, health human relation पर force देता है, इसका मतब यही बता है, अगर आपके जो supervisor post पे जो है, supervision level पे जो है, उसको healthy होना जरूर ही है, यही बता रहा है, इंसान से related होता है, इस point को समाझे में किसी वो दिक्कत, नो सर, उसके बाद आता है, सोब और इनेट का direction, leadership and motivation किया जाता है, सोब और इनेट का direction, leadership and motivation किया जाता है, इसका मतब यह होता है, कि जो आप जिस्मान लिजे एक company में, तो कलम बता रहा है कि company में भी एक leader होता है, अब इनसानी तो है, एक ही काम रोज करता है, फिर बोर्ड हो जाता है, ठक जाता है, तो वही बता जा रहा है, कि तो direction, direction दे रहा होता है, वो कहीं न कहीं motivation करता है, duration, एक period पे, चाहिए वो leadership हो, supervision हो, या as a director हो, लेकिन वो motivate करता होता है, अपने employee को continue, तागे वो proper way में work कर सके, और जब आप other country देखेंगे, out of India, तो बाहर की companies के लिए क्या करती है, जब कोई staff होता है, कोई employee होता है, या कोई manager होता है, तो इसको हर 6 महिने पे, एक साल पे trip देती है, गल आपका एक company कितना ध्यान रखता है, आपके family का कितना ध्यान रखता है, आपको मतलब कितना source रख सकता है, आपके mental pressure नहीं होने दे रहा आपको, आपको बाहर घुमने के लिए दे रहा, आप बोर्ड नहीं हो रहे है, इस चीज़ को maintain करने के लिए वो लोग बाहर का trip देते हैं, तो इसमें वहीं बता रहा है, कि leadership हो, या motivation हो, वो supervision के थुरू होता है, या manager के थुरू होता है, तो supervision का भी उसमें बहुत important role होता है, इस point को समझे में किसी को दिक्कत, उसके बताता है, आप से higher management के पड़ती responsibility होता है, अब बताएंगे, इसका मतलब यह होता है, कि जो supervision level पे होता है, as a supervisor, तो उनके lower level पे जो भी होता है, जो भी काम हो रहा होता है, या जो भी work हो रहा होता है, work इने progress होता है, तो अगर वो सुबह में अपनी job को join करते हैं, duty पे दाते हैं, फिर एक period आता है, एक time आता है, जिस पे उनको खदम करना होता है, अपना उनका office में जाके input देना होता है, कि आज इतने दिरे में इतना काम हुआ, और वो उनको बता रहे होते हैं, जो उसे उपर वाले manager होते हैं, उनको बताते हैं, वो अपना responsibility उनको दिखाते हैं, कि मेरे उपर जो काम था, वो हो रहा है, इतना हुआ है, यहां तक पहुँचा है, वो यही बता रहा है, कि आपके उपर में जो manager है, management जो कर रहा है, आपको उसको अपना responsibility दिखाना परेगा, कि आप क्या कर रहे हैं, ऐसा तो नहीं है, आप भी जाके office में बैठे हैं, आपके lower level क्या कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, इसका मतलब यह नहीं होता है, उनको बताना हो इस तरह का process होता है, तो वही बता जा रहा है, अपने से higher level पर जो manager होता है, जो supervisory कर रहा है, जो supervision पर होता है, उनको बताना होता है, अपने उपर वाले boss को इस पूरे point में कहीं पर कोई problem इसको भी समझा धी है, अच्छा है, employees oriented का मतलब यहां पर यह बता रहा होता है, कि अगर एक company है, यह चलिए मान लेते हैं, जामेटो है, जामेटो में जो staff होता है, जो आपका सामान, part ogr करता है, फिर हम deliver करता है, तो उसका भी एक time table होता है, time table होता है दस वजे से आप रहत, 8 वजे तक job करेंगे, काम करेंगे तो उनका बांडरी होता है उनका लिवल होता है उनका लास्ट बांडरी होता है जो उनको फ्रॉस नहीं करना है वहीं तो वो बेचारे कर सकते हैं उस काम को उनकी कैपिसिटी उतनी है अब उनका लास्ट टाइम 8 बज़े और आप बोलेंगे 12 बज़े डिलेवर करना है तो ऐस अब यह गारी थोड़ी ना चला रहा है जहां तक मन आवहां तक गहारी इन्सान का एक खुट का कैपेसिटी उता है उसी लेवल पर कोई भी इनसान काम करता है सबके अपने-पने हिसाब की capacity होती है हर इंसान की अपना-पना level होता है तो वह भी बता जा रहा है इतने point में किसी को कहीं पर को problem आप लोग एक बार पर से नीचे तक पूड़ा point और definition देगे अगर कहीं पर problem हो रहा तो बता हिए करें पर कोई प्रॉब्लम है नौ सर्थ आपको जो प्रहाय जा रहा है तो इसको आपको खुच्चे भी पढ़ना होगा ऐसा नहीं कि आप यहां पढ़ लिए तो याद रहे जाएगा और आपका एक्जाम बहुत नजदिक है आप लोग के हिसाब से टाइम तो ऐसे बहुत है लेकिन आप लोग पे इतना प्रेशर एक आप लोग को लग रहा होगा बहुत नजदिक है तो आप लोग को कमसे कम इस 24 गंटे में यहां से खतम होने के बाद एक बड़ जरूर देखना चाहिए जो भी पढ़ाया जा रहा है आप उसको देखेंगे तब जाके रिमाइंड होगा जब रिमाइंड होगा तो आपके माइंड पर अटोमेटिकली जाके प्रिंट होता है अगर रिमाइंड ही नहीं करेंगे तो मैक्सिमा अगर बहुत ब्रिलियंट है तो दो दिन याद रखेंगे उसके बाद वो किलियर हो जाता है तो आपको इसको देखना होगा कल हम जितना परहाय हूं देख किया है थे आप लोग कोशन पुछेंगे कि अगरे चल्मान भाई है अब डारेक्षन का डिफिनेशन बदाए डारेक्षन का मतलब है अच्छब कोई बात नहीं है विबेक सहाब बताईए इसमें खुस्बूराम की कोई लगकी बताईए आप बताईए मुझधY के ना जो ना फिर्दसफकर करेंगे आपके सामने बताने आप अपकी इस तरह बतारें लेकुत्स के सब अच्छे सिंह फैगा आप बहुत अत्तक सही है और कोई डिरेक्षिन मालू में तीन फ़र्म में हो सकता है रिक्वेस्ट करना ओर्डर देना चलिए कोई बात नहीं से मालूम होता है कि आप लोगों ने कल बुक नहीं देखा है इंफर्मल और्गनाईजेशन का यूज बताएगा कोई भी एक आदमे इंफर्मल और्गनाईजेशन का अन्लाइन में कोई तो आप लोग परकर नहीं है इसका मतलब यहीं हो रहा ना बहुत बड़ा काम कर दी है पढ़के नहीं आए तो इसके बात बताता है सुपरविजन का इंपर्टेंस कुछ इस परकार है जो आपके स्क्रीन के उपर दिख रहा है इसमें बता रहा है रिशोर्स का इफिशेंट यूज इफिशेंट का मतलब किसी को मालू है बताईए नहीं वो नहीं होता है सर और कोई इफिशेंट का मतलब होता है कम से कम समय में है कम से कम वक्त में जो काम को पूड़ा किया जाता है वो फिशेंट कहते है इफिशेंट ली वर्क कहते है तो ही बता रहा है रिशोर्स का इफिशेंट यूज कोशिश करेंगे कम से कम इफिशेंट कम से कम जो सुपर विजर होता हूँ वो कम से कम अपना यूज जो हता है, जो करना चाहता है, कि कम से कम यूज में, कम से कम अपने जो ability के हिसाप से, कम से कम ability यूज करके, वो ज्यादा से ज्यादा अच्छा work कर सके, ज्यादा से ज्यादा अच्छा performance दे सके, तो इसमें वही बता रहा है, जो भी उसके साथ शुर थोड़ी efficient का meaning गलत बता है efficient का मतलब होता है कम से कम पैसे में तो भी बता रहा है कि कम से कम पैसे में जो supervisor होता है उस उसता है कम से कम पैसे में कितना ज्यादा use कर लें कितना ज्यादा work done कर लें कितना ज्यादा काम कर लें कितनी ज्यादी responsibility को निभा सके कम से कम पैसे में तो वही इसमें बता है resource का efficient use करना जो भी resource उनके पास available है जो भी शुरूत है उनके पास वो कम से कम use करें जितना कम हो सके वो use कर रहा प्रोड़क्ट तयार कर सकें तो वही इसमें रिशोर्च का efficient use इस point को समझे में कोई problem किसी को कोई problem नहीं तो कोई एक आदमी इसका example बता सकते हैं अब हम बताते हैं शुरी की app जो है जब आप उस पर जाएंगा order करने तो आप जो भी food का नाम लिखेंगे उसमें दो condition होता है या तो आप food का नाम लिखे या restaurant का नाम लिखेंगे तो restaurant के नाम में ये condition नहीं है जब आपको food का नाम लिखते हैं तो इसके कोशिश करता है आपके जितना नजदिक जो भी restaurant है उसमें वह वाला food available हो और वह आप तक पहुचा सके तो कम से कम पैसे में जाहिर सी बाते जब जादा दूर जाएंगे तो गारी जाएगा गारी जा जादा यूज़ा तो इस तक कम से कम resource में आपके जो भी order होता है अवलेबल कर सके जब आप किसी food का नाम सर्च करते हैं तब अगर hotel का करते तो वह अलग matter यहीं बता रहा है इसमें resource का efficient use कम से कम time में नहीं कम से कम passion कोई problem resource का efficient का यूज़ जो बता रहे थे जैसे अभी हम सुईगी बता रहे थे हैं सुईगी में दो condition होता है आप यागर restaurant का name search करेंगे या food search करेंगे तो जब name search करेंगे तो उस पर यह condition apply नहीं होता है जड़ फूड सर्च करेंगे तो शूगी कोशिस करता है कम से कम खर्चे में वह आपके food का खर्चा नी वँब अपना खर्चा कम से कम खर्चे में कम से कम traveling में जब ज्यादा traveling करेगा हो तो petrol ज्यादा तो उसका खर्चा का जादा खर्च होगा तेल में उसका जादा खर्च होगा लेकिन वो कोशिश करता आपके जितना नजदिक होटल हो और उसमें वो फूट प्रवाइड हो ताके वो आपको दे सके कम खर्चे में तो वही बता जा रहा है, रिसोर्च का कम से कम यूज करके अच्छा प्रोडक्ट दे, अच्छी रिस्पोंसिविटी अपना निभा सके, जो सुपरवाइजर होता है, अपने वर्क को बेस्ट सो कर सके कम से कम रिसोर्च में, कोई प्रावलम? इसके बाद बताता है, Employee तो था Management के बीच कड़ी, तो वह हम बता रहे था आपको, कि Top Level और Lower Level के बीच का जो ब्रीज होता है, जो दोनों के Communication को एक दूसरे तक पहुचाता है, वो Middle Level होता है, चाहे Middle Level पे कोई भी हो, तो वही बता रहे है, इसमें Manager और Employee, इस दोनों के बीच म जो ब्रीज बनता है, जो कड़ी बनती है, जो जंजीर बनता है, वो Supervisor होता है, या Supervision के Level पे होता है, अभी जो आप है, खुंदन सर है, तो अभी हम आपको पढ़ा रहे हैं, और सर हम को भेजे हैं, तो अभी आपको जो हम पढ़ाएंगा, और आप जो हमसे Question करते हैं, फिर सर को हमको Responsibility होता है कि सर को जवाब देना है, तो सर हमसे पूछेंगे, तो हम बताएंगे आप जो पूछेंगे और हम आपको पढ़ाएं, तो आपके और सर के वीच ये Communication हुआ, लेकिन इस Communication को कुन पूड़ा कर रहा है, हम कर रहे हैं, तो यही इसी को कहते हैं कड़ी, हो सक हम सर को बोलें, तो जो आपका request है, तो इस request को जो हम सर के पास पहुचाएंगे, तो आप और सर के बीच हम ब्रीज बन रहे हैं, हम आपका जो Communication है, वो सर तक पहुचा रहे हैं, तो वही बता जा रहे हैं आपे, Employer और Management, जो Lower Level पे Physically वर्क कर दोते हैं, या Mentally जो भी Lower Level पे ह होता है, और Management होता है, इसके बीच है, Supervision पे है, कि Post पे जो भी इनसान होता है, जो भी Employee होता है, जो भी Supervisor होता है, वो इस काम को पूरा करते हैं, Lower Level के Communication को Middle Level तक या Manager तक जो पहुचाते हैं, Supervision जो होता है, इसी Gap में अपना, खाली जगह को भरता है, जो Bridge बनता है Lower Level to Middle Level के बीच की करिए, इस पाइंट में समझने हो, किसी को कोई भी Problem, इसका दूसरा Example यह होता है, कि Flip Card जो होता है, जब आपको कोई सामान खरीदना है, तो Flip Card पे जाते हैं, सर्च करते हैं, सर्च करने का Product पसंद आता है, हो सकता है, कोई लोग Minimum Price का खुशते हैं, उनको मिल गय तो ठीक, कोई Average Price पे जाते हैं, उनको मिल गया तो ठीक, तो इसी तरह आप गया और आपको पसंद आगया, और आप Order भी कर दिए, तो आप Order कहां कर रहे है, Flip Card एप पे, और आप Order कर रहे हैं, लेकिन आपका सामान Order करने के बाद आप तक जो Deliver हो रहा है, और Flip Card एप से लेक वही पॉइंट इसमें बताना चाहा रहा है, Employee तथा Management के बीच की करी, समझे मैं कोई प्रबलम, और एग्जांपल चाहिए, ओनलाइन, इसके बाद बोलता है इसमें, पाश्मा पॉइंट पर, Discipline बनाए रखना, इसका मतलब क्या होता है, अच्छा, 4 नमबर बता रहा हूं, Motivation का Source, इसका मतलब यह हो रहा है, अभी इससे पहले हम बता रहे थे, कि आपका जो Lower Level पर जो भी होता है, Women होता है, वो उनके capacity होती है, एक ही काम रोज करते हैं, वो ठक जाते हैं, बोड हो जाते हैं, है है तो मोटीवेट्स करने के तो उसके बर होता है जब यहीं बतारा है कि जो लोर को होता है यह इस बंच जाताया खोंब करें ने तौन होता है उसके बाद वर्क पशब्चराएक डौन-चाक्षिक भाद एक श्लोली करने होताओ और कि ननुप बाषस ने गेर्श ने जादा से जादा काम कराया जा सको है तो इसके लिए उनको motivate क्या आता है तो जब आप company पर होते हैं तो इसमें बता है कि motivate करने का बहुत सारा सुरूत होता है जैसा कि अभी हम बता रहे थे other country में जो companies होती है जादा तर्ट ट्रीप देती है लेकिन इंडिया में कुछ कुछ company ह है जो motivate करने के लिए bonus point देती है हर quarter पर होता है या हर 6 मेने पर होता है या annual होता है तो motivate करता है कि आप जितना ज्यादा काम करेंगा आपको उतना ज्यादा benefit होगा एक salary अलग होता है उनको payment होता परमंत वो अलग हो गया लेकिन उनको bonus बताए इसलिए जाता है कि आप करने के लिए पाने के लिए आप motivate हो रहा होता है motivate होने का आप भी उसी race में चल पड़ते हैं तो ही बताता है motivation का स्वरोग अगर जब शुपर विजन लेवल वाला थक गया होता है तो जो middle level पर होता है जो manager होता है वो इसको motivate करता है लेकिन जब शुपर विजन लेवल पर जो भी होता है वे जाए शुका मोटिवेट करने के लिए supervision लेवल पर होते है वो ही मोटिवेट कर रहे है आइसा के एक कमपनी स्क्पर रिखनी के ए मफ्यन लेवल पर वह भी है बेचारा लेवर ठक चुका है अब सुपरवाइजर का तो मोटिवेट नहीं कर रहा तो बाहरकाद्मी थुरी ना आखे करेगा जो इस लेवल पर होता है वही मोटिवेट कर रहा तो वही बता रहा है मोटिवेशन का सुरूर कि इसी को समझने में कोई प्रॉब्लम एकिजामपल बताता है अब जैसे आप लोग पढ हें। पर न escaping रह입니다. तो घ्लेसर आता है के आप तो अरocide आपको मोटवेट कर रह रहे हैं तो आपके लिए वह enseign An assessu our जो आपको मोटिवेट कर सकते हैं ऐसा तो नहीं रुट पहजार मी चलने उसमें सर एक आद्मी आएना आपको मोटिवेट करने लगें दया कि जो आपके पास मोझूद है वही आपको मोटीवेट कर सकते तो वही पता जा रहा है इस नो इस पाइंट को समझने में किछी कोई प्रब्लम इसकी बाद आते हैं डिसिप्लीन बनाए रखना बच्पन से जो छोटे थे दो बरे हो गए डिसिप्लीन सुनते सुनते कि नहीं होटा है भाथ ग्याणी लोग मिले होंगे आप अप लोग को डिसिप्लिन नहीं है, डिसिप्लिन का मतलब तरीका नहीं है, चलिए कोई बात ने, इसमें भई पढ़ना है, आप अगर किसी जगा जॉब कर रहे होते हैं, या कोई बी एक मॉल खोल रहे होते हैं, या कुछ भी कर रहे होते हैं, कोई भी काम, तो आपका उसमें एक डिसिप् system होता है system wise कर रहे होते हैं अगर और नवे काम करे लेक करना है तो ग्रांड लेबल होते हैं मिल को और फिसिकलिक लिवर करते हैं तो यहां पे भी बता जा रहा है कि आप जब भी कहीं हैंगे तो Ah एक discipline, एक rule, एक तरीका follow करना होगा, जब आप उस तरीके को follow नहीं करते हैं, तो discipline वहाँ पे खतम हो जा रहा होता है, जब आप देन तक school जा रहा होते हैं, तो एक timing होता था, साथ बज़े school पहुंच जाना है, साथ बज़े के बाद जाते हैं, तो आपको बोला रहता है, discipline नह discipline है ही नहीं, यह भी एक discipline है, और यही होना चाहिए, कि आप हर चीज को rule regulation के थुरूर follow करेंगे, इसका मतलब discipline का यहाँ पर यही बताया गया, इसके बाद बताया रहा है, work का proper distribution सुनिश्चित करना, इसका मतलब यही है कि अगर एक firm खोलते हैं, या आप मान लिजे यहाँ अगरवाल दुकान है, उस दुकान में कोई boss होगा, फिर boss काद manager होगा, manager काद lower level पे होगे कुछ, उसके बाद होगे ground level पे, तो manager भी है, supervisor भी है, lower level पे भी आदमी है, तो अब ऐसा थोड़ी नहीं कि सारा काम lower level वाला आदमी कर लेगा, ऐसा है क्या, नहीं न, ऐसा भी तो न नहीं है कि lower level जो ground level पे है, उनका physically work जो है, कपड़ा तयार करना तो middle level वाले कर देंगे, ऐसा भी तो नहीं है कि सारे employee को रखने का boss खुद ये काम कर ले, ऐसा कभी नहीं हो सकता है, तो वहीं बता जा रहा है कि आप जितने staff रखते हैं, या आप जितने level पे अपने people को manage कर आदमी को manage कर रहे होते हैं, तो सब को उनके हिसाब से और काम को distribute करेंगे, हर लोगों को उनकी जिम्मदारी देंगे, जो उनके लायक होगा, अब अगर वाल खोले और सारा जिम्मदारी एक आदमी पे दे तो वो कभी नहीं कर पाएगा, तो वहीं बता जा रहा है, इसमें क अनलाइन, उसके बाद आता है, effective communication, सुनिश्चित करना, effective communication सुनिश्चित करने का मतलब, कि अगर अभी आप पढ़ रहे हैं, और आपके गार्जियन आपसे पूछते हैं कि आपको करना क्या है, जारी सी बात है, कॉमर्स में हैं, तो कॉमर्स के ही लाइन से कुछ करेंगे, कुछ लोग होंगे इसमें CA, कुछ होंगे CS, कुछ CLAT, कुछ CS, कुछ CFMA, कुछ CMA, इतने सारे कूर्स होते हैं, और भी बहुत सारे कुछ banking करेंगे, हो सकता है, इसमें से कुछ लोग UPSC के लिए भी जा सकें, तो इतने लोग होते, जब गार्जियन पूच रहोते हैं, बताते हैं हर कोई है, लेकिन हर किसी के गार्जियन यकिन से नहीं कहते हैं, कि आप जो बोलने कर रहा है कि हम आगे चल के वही काम करेंगे मालने इसमें से कोई आदमी को यह इन की परसन जिसके पुछे कि आप टो एल्ड करने के बाद क्या करना आगे फूचर में तो बोल से मतलके होता है इसमें ऐसलिए इस तरह बात बढ़ाई कर रहा है कि आप जो अपका जो रूटीन यह में उसके पड़ते आप जिम्हेदारी और यकीन दिखा रहा है कि आप कर सकते हैं अब हम सुबह उटे कोचिंग आया फिर घर गया बैग रख दे उसका घूमने लगे तो फिर मेरा गार्दियन हम पर कभी यकीन नहीं कर सकते बोलना ऐसी बोल रहा है तो बोलना बोलने दो तो इफेक्टिव का मतलब वही बता जा रहा है कि आप जब अपने गार्दियन को बोल रहे कि हमको क्लाट करना है तो आप उस तरफ पर एक दिखार रहा आपके गार्दियन देख रहे हैं आपके कोचिंग में टेस्ट ठोड़ा आप मांक्स पुरा अप्तेन कर रहा है आप बताया था effective communication सुनिश्चीत करना तो जब company में जो supervisor level पर जो भी होते हैं वो अपने उपर वाले boss को इस तरह बता रहे होते हैं कि उनके lower level पर उनका एंडरे में जितने worker होते हैं वो सारा काम कर लेंगे यह करवा सकते हैं में यह ability है इस तरह वो इस प्रेस कर रहा है इसका मतलब वही बताया रहा है effective communication किसी को समझ देना कोई problem अब उसके आज बतादा गोल का achieve में एक लक्षे को प्राप्त करना है अब आप उपर से नीचे तक आएंगे तो गोल आप एक एक इंसान हötा है उसको गोल होता है UPSC करना है तो हूपस करेगए नहीं एक प्रोसेस ऐस से जाएगा 10thыл oni जब टेनत पासाओट होगा ग्रेज dentro साओट होगा तो ग्रेजेशन पासाओट होगा ग्रेजेशन के बाद ही यह पेसी attempt कर सकते हैं तो एक process follow किया पढ़ता रहा पढ़ता रहा उसके बाद वो उसका exam देता है उसका वो crack कर लेता है तो एक process है तो इसमें वही बता जा रहा है आपके पास जो resource है उसको efficiently use कर रहा है कम से कम अब जो use कर रहा है तो वो healthy होने चाहिए उसके healthy industrial relation यह point बता दिश्थे क्या आपको बताना चीन नहीं बता तो अब यह बोलके निकल जाते है उपर से नहीं आते तो आप बोले हम तो यहीं पर है बोलते तो हम सुनते है अब healthy industrial अब healthy industrial relation मतलब यह होता है कि एक इंसान अगर एक company खोलना चाहता है तो चाहने से नहीं होगा उसके पास उतना vitamin M होना चाहिए प्रिटामिन M का मतलब कि उतनी पैसा होना चाहिए उतना money होना चाहिए ताकि वह एक company को maintain कर सके जब company खोल रहा जितनी खर्चांगो पे कर सके उसके available हो जब एक company खोलना उसके available हो पूरा खर्च दे पा रहा है सारे resource को पूरा कर सकता है जितनी जरौत पूरी पूरी कर रहा हो उसका तो पूरा करने के बाद सारे चीज़ को पूरा करने का बता जा रहा है जो supervisor level पे है तो उसका भी कुछ need होता है कुछ want होता है अपने life में अब जैसे हमका goal होता है कि हम कहीं job करें तो हमको मन्थली मिलेगा तो वहीं बता जा रहा है कि जब एक industry होता है वह healthy होना चाहिए ताकि आपको proper time पर आपको कुछ चुट्टी दे सके आपके time पर दे सके अब ऐसा थोड़ी ना हम वर्क कर रहा है और हमारे घर पर कुछ दुरघटना हो गई अब हम बॉस को बोलें सर चुट्टी चाहिए बॉस बोले अभी चुट्टी का time नहीं नहीं तो क्या आप ऐसा job करेंगे और उस industry को आप अ तो फिर आप बेकार है कि वहाँ पर आप खड़े हैं या आप उस level पर काम कर रहे हैं तो यहीं इसमें बता रहा है healthy industry relation तो जब आप एक job कर रहे हैं तो efficiently कम से कम resource में फिर आपकर जो जहां job कर रहे हैं इंडिस्ट्रियल होना चाहिए फिर उसके employer management के बीच अच्छा relation होना चाहिए अब जो कर रहा है जो मोटीवेट कर रहा होता है जो कंपणी होती है इसको रूल रीगुलेशन होता जिसको discipline कहते है इस सब को रखते हैं मद्यनेदर आप कहते हैं जो सुपर्विजर होता है इस सारे को follow करते करते हैं कि अपने goal पर आता है उस goal को achieve करता है अब एक company का goal होता है कि ए एक दिन में एक हजार पेन तयार करें तो इस सारे प्रोसेस को फॉलो कर रहा होता है फॉलो करने के बाद वो साम जब होता है उसका डूटी एंड के टाइम आता है तो उससे पहले एक हजार पेन प्रोड़क्त तयार कर लेता है तो उसने अपने गोल को अचीव किया यही बता इसी पॉइंट में कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम